हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल will Gyan में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे टैबलेट Metformin को। Metformin जिसे Metformin hydrochloride भी कहा जाता है, ये एक शुगर की दवा है जो कि टाइप टू डायबिटिक में दी जाती है। अब टाइप टू डायबिटिक क्या होती है? ये वो डायबिटिक होती है जो कि हमें तीस साल की उम्र के बाद देखने को मिलती है और ये बेसिकली एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है जिसकी वजह से हमें ये शुगर हो जाता है। तो इसी शुगर को कंट्रोल करने के लिए Metformin दवा दी जाती है। Metformin एक बहुत ही कॉमनली यूज़ की जाने वाली दवा है। जितने भी ओवरवेट पेशेंट्स होते हैं उनमें ये दवा खास तौर से ज़्यादा इफेक्टिवली काम करती है। ये दवा अब काम कैसे करती है? ये दवा हमारे लीवर से निकलने वाले ग्लूकोज के लेवल को घटाता है, जिसकी वजह से शुगर का लेवल डाउन होता है। दूसरा, ये हमारे स्टमक में ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को ब्लॉक करता है, जिसकी वजह से शुगर जो है वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाती और शुगर का लेवल कम होता है। और तीसरा और लास्ट इसका काम करने का तरीका वो ये है कि ब्लड में जो शुगर ऑलरेडी मौजूद है उस शुगर को ये मसल्स की तरफ धकेल देती है और मसल्स एक्सरसाइज के दौरान इस शुगर को बर्न कर देता है। तो इन तीनों मेथड्स के साथ ये दवा जो है काफ़ी इफेक्टिवली इफेक्टिवली तरीके से शुगर के लेवल को घटाता है। ये दवा काफ़ी ब्रांड्स में मार्केट में मौजूद है। कुछ नाम इस तरीके से हैं जैसे Glycomet, Glucophage SR, Glyciphage, Glucophage etcetera. इस दवा का इस्तेमाल कब किया जाता है? इस दवा का इस्तेमाल टाइप टू डायबिटिक के पेशेंट्स को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। इसके साथ में कुछ ऑफ लेवल भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ऑफ लेवल से मतलब है जो कि एक्चुअली इस दवा का यूज़ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी कई अलग सिचुएशंस में इस दवा का इस्तेमाल और इस दवा के फ़ायदे देखे गए हैं, तो इसलिए इस दवा को ऑफ लेवल ही यूज़ किया जाता है। जैसे कि PCOS, polycystic ovarian syndromes, ये फीमेल में होता है, उस बीमारी में इसको यूज़ करते हैं। वेट घटाने के लिए भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले शॉर्ट टर्म डायबिटिक, जिसे जीस्टेशनल डायबिटीज़ कहा जाता है, उसको कंट्रोल करने के लिए भी इस दवा को यूज़ करते हैं। और साथ में डायबिटिक होने से पहले वाली जो स्टेज, प्री डायबिटिक स्टेज को कहते हैं, उस दौरान भी शुगर के लेवल को कम करने के लिए इस दवा का यूज़ होता है। लेकिन एडवाइस यही है कि आप डॉक्टर की सलाह पर इस दवा का यूज़ करें। इस दवा की Dosage 500 mg से 2000 mg 24 आवर्स के अंदर ली जाती है, लेकिन ये डोज जो है वो डॉक्टर आपके रिक्वायरमेंट्स के अनुसार कैलकुलेट करके देते हैं, तो प्लीज़ डॉक्टर की कंसल्टेशन पर इस दवा को ले। अब इस दवा के Side effects के बारे में जान लेते हैं। ये दवा खाने से जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट है वो डायरिया हो सकता है, आपको जी मचलना या हल्की फुल्की उल्टियाँ होना हो जाता है, कई बार पेट में गैस वगैरह बढ़ जाती है या हल्का वज़न भी बढ़ सकता है। अब हम जान लेते हैं कि इस दवा के साथ होने वाले कॉमन लेकिन सीरियस एडवर्स रिएक्शन क्या होते हैं। इसमें जनरली दो चीज़ें हो सकती हैं, एक होता है लैक्टिक एसिडोसिस और दूसरा होता है लीवर टॉक्सिसिटी। लैक्टिक एसिडोसिस के बारे में जान लेते हैं। लैक्टिक एसिडोसिस तब होता है जब आप ये दवा काफ़ी समय से ले रहे हो और आपको मसल्स में, हाथ पाँव में दर्द हो, सांस लेने में डिफ़िकल्टी हो रही हो या नींद वगैरह की कमी हो। अगर इस तरह की कोई भी सिचुएशन आप एनकाउंटर करते हैं तो हो सकता है ये लैक्टिक एसिडोसिस के सिम्टम है और आपको इस दौरान जो है इमीडिएटली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। दूसरा, अगर आप ये दवा लेते हैं तो अल्कोहल वगैरह का सेवन नहीं करना चाहिए।
अब हम जान लेते हैं कि इस दवा के दौरान डॉक्टर्स कौन से टेस्ट जनरली करवाते हैं। इसमें दो तरीके के टेस्ट रहते हैं। एक होता है शुगर का, जिसमें H B one A C test कराया जाता है, जो कि आपके तीन महीने के हीमोग्लोबिन की शुगर की रीडिंग होती है। तो इससे हमें तीन महीने के शुगर का एवरेज लेवल पता चल जाता है। दूसरा, आपके नॉर्मल जो खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद के शुगर के टेस्ट होते हैं वो कराया जाता है। और तीसरा, आपका लीवर और किडनी फंक्शन टेस्ट कराया जाता है, ये चेक करने के लिए कि अगर आप इस दवा को यूज़ कर रहे हैं तो कोई लैक्टिक एसिडोसिस की प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये कुछ टेस्ट होते हैं। इसके बाद में अब जान लेते हैं कि कौन से विटामिन्स की कमी हो जाती है इस टैबलेट को लेने के दौरान। इसको यूज़ करने के दौरान विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की कमी होती है, तो इसलिए आप अपने डॉक्टर की सलाह पर इस टैबलेट को ले रहे हैं तो विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड ले सकते हैं, जिससे आपका न्यूट्रिशन की कमी को जो है ये पूरा करेगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगले वीडियो में मिलता हूँ। आप सबका दिन शुभ रहे।